नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। विटामिन्स पे चर्चा को आगे बढ़ाते हुए आइए आज बात करते हैं विटामिन बी वन या थायमिन के बारे में। दोस्तों, यह एक पानी में घुलने वाला विटामिन है और हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट्स के उपयोग के लिए ज़रूरी होता है ताकि हमें ग्लूकोज मिलता रहे। यदि थायमिन की कमी हो जाती है तो हमारे शरीर में लैक्टिक एसिड और पायरुविक एसिड जमा होने लगते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आइए जानते हैं थायमिन या विटामिन बी वन किन खाद्य पदार्थों में पाया जाता है। आमतौर पर यह सारे प्राकृतिक खाद्य पदार्थों में थोड़ी मात्रा में पाया जाता है। विटामिन बी वन या थायमिन के महत्वपूर्ण स्रोतों में अनाज, गेहूं, ईस्ट, दालें, तिलहन, नट्स, विशेषकर मूंगफली प्रमुख हैं। यह मीट, मछली, अंडे, फलों और सब्जियों में भी थोड़ी मात्रा में पाया जाता है। शिशुओं के लिए माँ का दूध थायमिन का एक महत्वपूर्ण स्रोत है, बशर्ते कि माँ में थायमिन की कमी ना हो। भारतीय लोगों में थायमिन का प्रमुख स्रोत अनाज यानी कि चावल और गेहूं है। दोस्तों, थायमिन चावल और गेहूं में तो मिलता है, लेकिन कुछ प्रक्रियाएं हैं जिसकी वजह से थायमिन का बहुत नुकसान हो जाता है, जैसे कि मिलिंग की प्रक्रिया में। क्योंकि थायमिन पानी में घुलनशील विटामिन है, इसीलिए चावल को धोने और बनाने की प्रक्रिया में भी बहुत सारा थायमिन का नुकसान हो जाता है। इसीलिए लोगों को ज़्यादा पॉलिश्ड राइस खाने से मना किया जाता है तथा पार बॉयल्ड या उबले हुए चावल और अंडर मिल्ड चावल खाने की सलाह दी जाती है। लंबे समय तक स्टोरेज के दौरान भी फलों और सब्जियों में थायमिन नष्ट हो जाता है। टोस्ट बनाने में तथा बेकिंग सोडा के साथ पकाने में भी अनाजों का थायमिन नष्ट होता है। इसीलिए दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि थायमिन का कमी होना या न होना इस बात पर निर्भर करता है कि खाना बनाने से संबंधित रिवाज और सांस्कृतिक प्रथाएं कैसी हैं। तो दोस्तों, आइए आगे जानते हैं थायमिन की कमी से होने वाले रोगों के बारे में। थायमिन की कमी से मुख्य रूप से दो तरह की बीमारियां होती हैं। पहला है beriberi और दूसरा है wernick's_encephalopathy. beriberi नामक रोग हमारे शरीर में तीन तरह से हो सकता है, dry beriberi, wet beriberi और infantile beriberi. Dry beriberi नसों को प्रभावित करता है और पेरिफेरल न्यूराइटिस करता है।
वेट beriberi या कार्डियक beriberi हमारे हृदय को प्रभावित करता है। Infantile beriberi मुख्य रूप से दो से चार माह के शिशुओं में दिखाई देता है, जिनकी माओ को थायमिन की कमी होती है तथा उनमें पेरिफेरल न्यूरोपैथी दिखाई देता है। थायमिन की कमी से होने वाली दूसरी बीमारी है wernick's_encephalopathy, जो ज़्यादातर अल्कोहलिक या बहुत अधिक शराब पीने वाले लोगों में देखी जाती है। ऑप्थेल्मोप्लेजिया, पॉलीन्यूराइटिस, अटैक्सिया और मेंटल डिटेरियोरेशन इसके लक्षण हैं। कभी-कभी यह उपवास करने वाले लोगों में भी हो सकता है। और दोस्तों, अंत में आइए देखते हैं थायमिन की कमी से बचा कैसे जाए। सबसे पहली बात, खाने के प्रति शिक्षित और जानकार बने। संतुलित और मिश्रित आहार लें जिसमें थायमिन से भरपूर खाद्य पदार्थ हों। हाई रिस्क वाले लोग जैसे कि लैक्टेटिंग मदर्स को डायरेक्ट सप्लीमेंटेशन भी दिया जा सकता है। हमें हर रोज़ लगभग 30 मिलीग्राम थायमिन की ज़रूरत होती है। अगर इससे अधिक लेंगे तो यह पेशाब के रास्ते निकल जाएगा। जो मरीज रेगुलर हीमोडायलिसिस पे होते हैं उन्हें भी थायमिन का सप्लीमेंटेशन दिया जाता है। जिन लोगों को लगातार उल्टी होती है या फिर गैस्ट्रिक एस्पिरेशन किया जाता है या फिर लंबे समय से फास्ट पर हैं, उनको भी थायमिन दिया जाना चाहिए। दोस्तों, विटामिन बी1 या थायमिन से संबंधित कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना न भूलें। अधिक से अधिक शेयर करें ताकि आपके अपने भी जागरूक बने। मिलते हैं एक नए विषय के साथ। धन्यवाद।